Hello friends, welcome back AAHIL TECH YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Tharpay aeps पोर्टल के बारे में। जी हाँ गाइस, Tharpay में फिलहाल कुछ नई अपडेट्स आई हैं, इसके बारे में जानेंगे और इसमें क्या सर्विसेज हमें मिलती है, कमीशन इसमें क्या मिलता है और इसमें जो लाइव सर्विसेज है और अपकमिंग सर्विसेज है, इसके बारे में हम फुल डिटेल्स आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। सो वीडियो लास्ट दो देखिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं, हम यहाँ पे आ चुके हैं Tharpay dot com, Tharpay के वेब पोर्टल पे। इसका लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और यहाँ आने के बाद आपको सिंपली राइट साइड कॉर्नर में लॉगिन करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके ऊपर आप लॉगिन के ऊपर कर दीजिए क्लिक। सो गाइज, अब यहाँ पे सिंपली आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिल जाता है, यूज़र नेम और अपना पासवर्ड डाल के यहाँ लॉगिन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इन फ्यूचर अपना यूज़र नेम भूल जाते हैं या पासवर्ड भूल जाते हैं तो इसके ऊपर क्लिक करके अपना यूज़र नेम और पासवर्ड को यहाँ रिकवर कर सकते हैं। सो गाइज, यहाँ हम यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के इसमें लॉगिन कर जाते हैं। इसके बाद यहाँ एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी यहाँ डाल के सबमिट कीजिएगा और अपने आप पोर्टल में लॉगिन हो जाएंगे। के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सबसे ऊपर आपका वॉलेट शो करेगा और यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी आपको कस्टमर केयर का यहाँ पे आपको शो कर देगा। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप रिजॉल्व करा सकते हैं। इसके बाद गाइज अब आपको नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे कुछ ऐसा डैशबोर्ड उसका देखने में मिलता है। यहाँ सबसे ऊपर आपको रिचार्ज का ऑप्शन मिल जाएगा, बिल पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, एपीएस पेमेंट मिल जाएगा, मनी ट्रांसफ़र यहाँ पे अपकमिंग है, बहुत जल्द यहाँ पे लाइव हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि न्यू अपडेट के बारे में मैंने जो बताया था, तो इसमें instant account opening, bank account यहाँ बहुत जल्द लाइव हो जाएगा यहाँ पे Tharpay में, और मनी ट्रांसफ़र भी यहाँ बहुत जल्द इसमें लाइव हो जाएगा। तो सिंपली गाइस मोबाइल रिचार्ज करने के लिए आप रिचार्ज के ऊपर यहाँ सिंपली क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है प्रीपेड मोबाइल रिचार्ज का, डीटीएच रिचार्ज का, पोस्टपेड रिचार्ज का और इलेक्ट्रिसिटी बिल का। आपको जो भी यहाँ पे करना है बस उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। जैसे डीटीएच के लिए डीटीएच के ऊपर क्लिक कर दीजिए, मोबाइल पोस्टपेड के लिए पोस्टपेड के ऊपर क्लिक कर दीजिए। सिंपली आपको उसके ऊपर यहाँ क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको प्रीपेड मोबाइल रिचार्ज करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले ऑपरेटर चूज करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, अमाउंट डालिए, यहाँ सर्कल चूज करिए या फिर आप यहाँ ब्राउज प्लान पे क्लिक करके अपना प्लान को सिलेक्ट कर सकते हैं और प्रोसीड टू पे पे कर दीजिए क्लिक, आपका रिचार्ज यहाँ सक्सेसफुल हो जाएगा। इसी तरह डीटीएच के लिए भी आपको सेम प्रोसीजर को यूज करना है। इलेक्ट्रिसिटी बिल के लिए यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे अपना आप ऑपरेटर चूज कीजिए, जो भी आपका बोर्ड कंपनी है उसको आप यहाँ चूज कीजिए। इसके बाद आपको आपको अपना कंज्यूमर आईडी डालना है और अमाउंट डालना है, प्रोसीड टू पे पे कर देना है क्लिक।
इसके बाद गाइज यहाँ आपको बिल पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। सिंपली आप बिल पेमेंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको बीबीपीएस की सर्विसेज यहाँ मिल जाती है। Electricity bill, DTH, broadband, gas bill, यहाँ लैंडलाइन और यहाँ वाटर बिल आप इससे बहुत इजीली यहाँ पे आप पे कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ जो भी करना है उसके ऊपर आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको नीचे यहाँ सिलेक्ट ऑपरेटर पर चूज करना है, जो भी आपका सर्विस प्रोवाइडर होगा उस पर क्लिक कीजिए और फेच बिल आपको दिखाएगा और आपका यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। अब फाइनली आपको यहाँ मिल जाता है AEPS पेमेंट, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। आपको यहाँ कैश विड्रॉल, बैलेंस इंक्वायरी और मिनी स्टेटमेंट का इसमें आपको सर्विस मिल जाता है। सिंपली यहाँ जो भी आपको करना है बस उसके ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे बैलेंस इंक्वायरी करना है तो हम यहाँ बैलेंस इंक्वायरी के ऊपर क्लिक कर दिए और कैश विड्रॉल करना है कैश विड्रॉल के ऊपर क्लिक कर दिए। इसके बाद सिंपली यहाँ अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, कस्टमर का मोबाइल नंबर डालें तो बहुत ही बेहतर होगा। आधार नंबर यहाँ पे आपको डालना है कस्टमर का और यहाँ अमाउंट डालना है कैश विड्रॉ करने के लिए और इसमें आपको अपना बैंक चूज़ करना है, जो भी बैंक कस्टमर का होगा वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। और इसको चूज़ करने के बाद आपको अपना डिवाइस चूज़ करना है, मंत्रा मोर्फो जो भी होगा आप यहाँ डिवाइस चूज़ कीजिए और यहाँ कैप्चर के ऊपर आप क्लिक कीजिए। इसके बाद आपका फिंगर यहाँ स्कैन होगा और आपका यहाँ पे ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा। इसी तरह गाइस मिनी स्टेटमेंट अगर आपको लेना है तो सिंपली मिनी स्टेटमेंट के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ कस्टमर का मोबाइल नंबर डालिए, कस्टमर का आधार नंबर और यहाँ अपना बैंक चूज़ कर लीजिए जो भी आपका बैंक होगा और यहाँ पे अपना डिवाइस चूज़ कीजिए और सबमिट पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे फिंगर स्कैन होगा और आपका ट्रांजैक्शन यहाँ सक्सेसफुल हो जाएगा। इसके अलावा गाइस मैंने पहले भी बताया यहाँ ऑल बैंक मनी ट्रांसफ़र और इंस्टेंट अकाउंट ओपनिंग सभी बैंकों का यहाँ बहुत जल्द इसमें अपकमिंग है, लाइव हो जाएगा। इसके अलावा गाइस इसमें आपको पैन कार्ड की भी फैसिलिटी मिल जाती है, सिंपली आप पैन कार्ड के ऊपर यहाँ क्लिक कीजिए। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ इंश्योरेंस का ऑप्शन मिल जाता है। ये जो आप यहाँ इंश्योरेंस का ऑप्शन यहाँ देख रहे हैं, बस सिंपली आप इंश्योरेंस के ऊपर यहाँ क्लिक कीजिए। इंश्योरेंस के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ bike insurance, car insurance, health insurance, term insurance, taxi insurance आपको इसमें मिल जाता है। आप यहाँ इंश्योरेंस कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए इंश्योरेंस हेल्प का जो ऑप्शन आपको मिलता है इसके ऊपर क्लिक करके आप ज़्यादा यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं। टू बुक पॉलिसी के ऊपर क्लिक करके आप पॉलिसी यहाँ पे बुक कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस इसमें आपको देख सकते हैं ट्रेवल सर्विसेज यानी एयर टिकट और यहाँ ट्रेन टिकट और होटल बुकिंग का भी ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है। आप इनके भी जो यहाँ पे बुकिंग करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं।
इसके अलावा गाइस इसमें आपको लोन की भी फैसिलिटी मिलती है, आप चाहें तो इसमें लोन भी ले सकते हैं। फाइनली आपको यहाँ आधार पे की सर्विस मिल जाती है। इस आधार पे की सर्विस बहुत ही यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ किसी भी बैंक का कभी दस हज़ार से ज़्यादा पर डे विड्रॉल नहीं होता है। वहाँ पे आप लिमिट को एक्सीड कर दीजिएगा, कस्टमर बोलेगा मुझे बीस हज़ार निकालना है, तो उस समय आपको आधार पे बहुत यूज होने वाली है। वहाँ पे आप कस्टमर का आधार पे के द्वारा उसका दस हज़ार रुपया और यहाँ पे निकाल सकते हैं। आधार पे यूज करने के लिए सिंपली यहाँ आधार पे के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे कुछ मैं आपको चार्जेस के बारे में बता दूं आधार पे की, जैसे AEPS में हमें कमीशन मिलता है वैसे आधार पे में हमें कुछ चार्जेस देने पड़ती है। वो चार्जेस क्या है, अगर आप यहाँ सौ रुपये का विड्रॉ करते हैं तो आपको एक रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। और अगर आप एक सौ एक रुपये से लेके दो हज़ार तक अगर आप विड्रॉ करते हैं आधार पे से तो यहाँ पे zero point fifty percent plus G S T आपको चार्ज देना पड़ेगा। और अगर आप दो हज़ार एक रुपये से लेके दस हज़ार तक अगर विड्रॉ करते हैं तो zero point four zero percent plus G S T आपको चार्ज इसमें देना पड़ेगा। सो गाइस, आधार पे का सर्विस यूज करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सिंपली आपको वही प्रोसीजर फॉलो करना है जिस तरह आप AEPS में करते हैं। कस्टमर का यहाँ मोबाइल नंबर डालिए, उसका आधार नंबर यहाँ पे डालिए, अमाउंट डालिए यहाँ पे, और यहाँ उसका बैंक चूज़ कीजिए जो भी उसका बैंक है। और इसके बाद यहाँ पे सिंपली अपना डिवाइस चूज़ करके यहाँ सबमिट पे क्लिक कीजिए, फिंगर स्कैन होगा और यहाँ पे विड्रॉ सक्सेसफुल आपका हो जाएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ रिचार्ज के ऊपर क्लिक करके यहाँ रिचार्ज हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। बिल पेमेंट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे बीबीपीएस की सर्विसेज जितना भी आपने किया है यहाँ पे उसका हिस्ट्री आप चेक कर सकते हैं। AEPS पेमेंट के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ AEPS की हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं। और गाइस यहाँ रिटेलर पास का जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक करके अपना सर्टिफिकेट यहाँ डाउनलोड कर सकते हैं आप। यहाँ पे कुछ आपको सिंपल स्टेप फॉलो करना है। यहाँ पे आधार नंबर, पैन नंबर, यहाँ शॉप नेम डाल के अपना यहाँ पे जो है कि फोटो को अपलोड करके पैन अपलोड करके यहाँ पे सर्टिफिकेट अपना डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइस अब जान लेते हैं इसमें हमें कमीशन क्या मिलने वाला है। यहाँ पे आपको AEPS plus M A T M में आपको सेम कमीशन मिलने वाला है। अगर आप सौ रुपये से पाँच सौ तक करते हैं कोई कमीशन नहीं मिलेगा। पाँच सौ एक रुपये से लेकर अगर दो हज़ार तक आप विड्रॉ करते हैं तो zero point one five percent का आपको कमीशन मिलेगा। दो हज़ार एक रुपये से लेकर बत्तीस सौ करते हैं तो zero point one six percent का कमीशन आपको मिलेगा। बत्तीस सौ एक रुपये से लेकर पाँच हज़ार तक विड्रॉ करते हैं तो पाँच रुपये पचहत्तर पैसे आपको ट्रांजेक्शन पे मिलेंगे। पाँच हज़ार एक रुपये से लेके आठ हज़ार तक विड्रॉ करते हैं तो सात रुपये, आठ हज़ार एक से लेके दस हज़ार तक विड्रॉ करते हैं तो आपको यहाँ आठ रुपये पंद्रह पैसे मिलेंगे। यही आपको एम ए टी एफ पे भी मिलेगा। और आधार पे का मैं सरचार्ज पहले ही बता चुका हूँ आपको। और यहाँ डी एम टी पे आपको कुछ यहाँ पे ऐसे यहाँ पे देना है आपको चार्जेस। यहाँ पे देख सकते हैं डी एम टी पे अगर आप यहाँ डीएमटी में अगर आप यहाँ एक हज़ार रुपये का करते हैं तो यहाँ दस रुपये आपको चार्ज देना पड़ेगा, एक रुपये रिटेलर का कैशबैक होगा। दो हज़ार करते हैं तो बीस रुपये चार्ज देना पड़ेगा, छः रुपये रिटेलर को यहाँ पे होगा। यहाँ जितना भी आप यहाँ अमाउंट सेंड कीजिएगा इसमें आपको एक परसेंट का चार्ज देना पड़ेगा। इसी तरह अगर आप पाँच हज़ार तक का विड्रॉ करते हैं, यहाँ पे सेंड मनी करते हैं तो पचास रुपये का चार्ज देना पड़ेगा, छब्बीस रुपये रिटेलर का कैशबैक हो जाएगा। और यहाँ प्रीपेड और डीटीएच रिचार्ज पे आपको 1.75 से 3 परसेंट तक का आपको कैशबैक कमीशन यहाँ मिल जाता है। सो अब जान लेते हैं हमें आईडी की कॉस्ट यहाँ क्या पड़ने वाली है। अगर आप लेना चाहते हैं रिटेलर आईडी तो आपको दो सौ पचास रुपये यहाँ पे करने पड़ेंगे। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं तो आपको यहाँ अठारह सौ पचास रुपये पे करने पड़ेंगे। आप यहाँ लिमिटेड रिटेलर्स पर क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइज यहाँ पे जो आपको स्क्रीन पे ये नंबर दिख रहा है, इनसे आप कॉन्टेक्ट करके आईडी परचेज कर सकते हैं और अपना वर्क यहाँ स्टार्ट कर सकते हैं।
गाइस यहाँ ये सर्विसेज और ये कमीशन आपको इसमें मिल जाता है Tharpay में। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, जुड़ना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको ये जो नंबर दिख रहा है ये डाल दिया मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप इनसे कॉन्टेक्ट करके आईडी ले सकते हैं और अपना वर्क यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। सो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल अपना सब्सक्राइब कर दीजिए और इसके साथ अगर मैं Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब करना चाहते हैं उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक मिल जाएगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में।